आज हमारे पास 6.1 का question number 3 मुझूद है उसमें आपने questions को solve करना है HCF by division method के जरीए तो हम सबसे पहले एक छोटी से example के साथ उसको समझ लेते हैं कि HCF by division method क्या होता है और उसको किस तरह साल के आ जाता है वेट HCF by division method में for example हमारे पास ये दो value है value है एक 250 और एक height है अब हमने क्या करना है सारी से बात है जो बड़ी value होती है उसको हम हमेशा अंदर रखते हैं और छोटी value को हमेशा बाहर रखते हैं इसमें भी आपने कुछ यूं करना है कि बड़ी value को अंदर और छोटी value को बाहर रखना है तो अब आपने 8 को divide करना है कि वो हिंसा आए जो के 25 से less 4 यह equal आए तो अगर 8 का table 4 तक परा जाये तो हमारे पास क्याता है बाढ़ जाता है हम 3 तक पाढ़ लेते हैं 8 3 तक 24 तो अब 8 का table 3 तक परा जाये तो हमारे पास आता है 24 अब 5 में से 4 नगाल है तो बेटा आपको पास क्याता है 1 और यह 0 फिर आपके पास as it is नीचे आ जाता है अब आप देख सकते हैं कि जो हमारे पास remaining value बची है वो अब भी बड़ी है कि से 8 से तो अब आप फिर क्या करें 8 का वो table परें वो हिंसा लेके आए आपके पास beta 8 आएगा अब 10 में से 8 माइनस करें तो आपके पास 2 आएगा अब क्या होगा कि जो यह 8 value होगी जिससे हमने divide किया है 250 को वो अब हमारे पास क्या आएगी अंदर आएगी value और फिर 2 पे divide होगी तो 2 4 आपके पास क्या हैगा 8 और जो आपका uns आएगा और जो आपका hc अपआएगा वह बेटा की आएगा ये 2 आएगा जिससे हमने last time 8 को क्या किया है divide किया है तो अब हम अपने question की तरफ चलते हैं और question तो देखते हैं उसके अंदर भी आपने जो बड़ी value है power की वो पहले लानी है और जो अंदर रखनी है मतलब और जो छोटी value है वो आपने बाहर रखनी है अब जैसे देखें यहां पर x की cube है यहां पर भी x की cube है मतलब पहली दो value बिल्कुल सेम है अगर पहली दो value बिल्कुल सेम है अब देखें बैटा यहां पर किया 3x की但 यह क्यां है इसका मतलब कुन से यह व्यालीव है हमारा पर 3x की स्केड तो यह वही बैल्यू डिवाइड के अंदर आएगी यहां पर मैं लिख लेता हूं x की cube plus 3 x की square minus 16 x plus 12 वो जो छोटी value है वो बाहर आएगार उसकी वर क्या होगी divide होगी x की cube x की square minus 10 x और plus 8 अब देखिए मेरा आपके पास क्या है यह x की cube है यह भी x की cube है मतलब पहली दोनों value powers की बिल्कुल same है तो आप इसको cutting करने के लिए 1 से multiply करते हैं जब मैं इसको 1 से multiply करूँगा तो क्या होगा यह तुमाम value as it is आजाएगी और x की cube क्या होगा x की cube के साथ cancel हो जाएगा अब देखें यहां मैं लिख लेकते हैं x की cube plus x की square minus 10x plus 8 अब आपके पास क्या है आप बेटा इसमें क्या किया जाता है कि नीचे वाले साइन होते हैं वो change करते हैं प्लस है तो माइनस है तो प्लस लगा दिया जाता है यहां पर भी माइनस आएगा अब प्लस माइनस माइनस x की cube x की cube से cancer अब प्लस माइनस माइनस 3 में से 1 निकाले तो हमें पता है 2x की square आएगा प्लस माइनस माइनस 16 में से 10 अपकARI दो हमें पता है कि 6 से आएगा 6X अब इलामत कुछ से इसके साथ आएगे जो हमेशा बड़ी value के साथ sign होका वो हमेशा आएगा 17 बड़ा है 17 के साथ क्या हम sign आम आरे पास minus तो यहां minus आएगा अब plus, minus, minus 12 में से 8 निकालेंगे तो हमारे पस 4 आएगा और साइन 12 का आएगा और वो है प्लस अब देखें बेटा आपने क्या करना है यह x के स्केट छोटी है यह x क्यों बरी वैल्यू है अब आप क्या करें सबसे पहले से में देखें कोई चीज कामन तो नहीं आ रही इसमें 2 6 4 है इस प्रजैंपल में किया था 8 को अंदर रखा था और पर जो वैल्यू आई थी रमेइनिंग वैल्यू उसको आपने बाहर रखके डिवाइट गार दिया था सेम तो सेम इस केस में भी यह होगा अब इस वैल्यू को हम क्या करेंगे अंदर रख लेंगे डिवाइट के दोड़ यहां पर जो तो अच्छा बेटा अब आपने क्या करना है यहां पर एक्स की क्यू एख लाने के लिए हम इसको किससे एक्स को एक्स कि स्कियर से करेंगे यहां आएगा एक्स की क्यों एक्स still करेंगे तो मलडिप्लाइगा फिर आप एक्स को भी करें तो आप पास ठीर आएगा अब फिर आप क्या करें, sign change कर लें, नीचे वाले, ये cancel, plus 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 four x की scale, minus minus plus ten में two add किया जाए, तो minus 12 x और plus eight आप अब देखें बीटा, कि हमारे पास यहाँ पर x की scale है, यहां पर भी X के स्केयर है. मतलब दोनों values equal आगे हैं. जब equal आजे तब भी आपने क्या करना है, उसको यहां पर हिसाल करने हैं. तो आपके पास आएगा 4 हैं, यहां पर 4 मजूद नहीं है. इसका मतलब हमने इसको किसे मल्डिप्लाई करना हैं. यहां plus 4 के साथ. 12 x आएगा और साथ माइनस क्योंकि 3 के साथ क्या मुझूद है माइनस फिर 4 का 2 से मल्डीप्ली करने है तो आपके पास 4 2 जा 8 आएगा इस तहां आपके पास यह तुमाम वैल्यू कैंसल होंगी और लास पर आपके पास शिपर आजएगा और आपका जो होगा वो कौन सा होगा बेटा जिससे हमने उस वैल्यू को डिवाइड किया है लास टाइम तो यह आपका क्या एगा है तो यहां मैं लिखता हूँ है अपके पास x के और माइनस 3 x प्लस 2 के तो यह बेट सबसे पहले देखते कौन सी बरी वैल्यू है ताके उसको हम डिवाइड के अंदर रख सकें और जो चोटी वैल्यू है उसको हम डिवाइडर के तोर पर बहार रख सकें अब देखी बेटा इसमें क्या है मारे पास x की 4 यह है मारे पास 5 x की क्यूब 5 x की क्यूब है इसका मत चोटी वैसे है और यहां पर आपकी पास आएगा 5 x की क्यूभ प्लस 3 x की स्कीर माइनस 17 x4 प्लस 6 अब देखे बिटा यहां पर मार पास x की 4 है यहां पर मार पास x की क्यूभ है XTQ को 4 बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा X से multiply करना पड़ेगा अगर हम X से multiply करेंगे तो ये X की क्या बन जाएगी 4 बन जाएगी लेकिन मसला क्या है इसके साथ हमारे पस 5 मुझूद है लेकिन इस value के साथ 5 मुझूद नहीं है तो सबसे पहले आप क्या करें इस value को तुमाँ value को multiply कर दे किसके साथ 5 के साथ यहाँ पर आप लिख सकते हैं multiply by 5 ठीक है जब हम multiply 5 के साथ करेंगे तो 5 को इस सबसे multiply करना पड़ेगा तब value आप क्या आएगी 5X की 4 plus 5X की cube minus 10X की square plus 5X minus 15 अब देखिए बेटा अब आपने क्या करना है अब आप easily इसको X से multiply करके यहाँ पर put कर सकते हैं और तब value माल पास क्या हो जाएगी cutting हो जाएगी आप देखिए X को X की cube से multiply करेंगे तो 5X की 4 आएगा और आपके पास फिर क्या आएगा X को X से multiply करने से 3X की cube और हमारे पास फिर आएगा X को X से multiply करने से 17X plus X को 6 से multiply करने से आपके पास आएगा 6X अच्छा पेटा आपने क्या करने नीचे वले तुमाम साइन्स को change करते हैं minus जो plus है वो minus जो minus है वो plus यहाँ पर plus यहाँ पर minus अब देखिए minus होने से क्या होगा यह वाली cancel plus minus minus 5 में से 3 निकाल देगे तो यहाँ एगा 2X की plus minus minus तो 17 में से 10 निकाल देगे तो आपके पास आएगा 7X last वाली जो आपका sign होगा हमेशा वो ही आएगा देखिए यहाँ पर 17 के साथ पहले minus था ना तो आपने minus नहीं लगाना जो हमने change की है उसका sign वो आपने लगाना है तो यहाँ 17 के साथ plus है तो अब यहाँ पर plus आएगा अब देखिए plus minus minus 6 में से 5 निकालेंगे यह खाली 1 आएगा अब देखिए 6 के साथ minus है plus नहीं क्यूंकि हमने उसका sign change कर दिया है तो इसके साथ अब क्या एगा minus और यह minus 15 आपके पास बिड़ा as it is ही आजाएगा अब देखिए मारे पास क्या है यहाँ पर x की क्यूब है यहाँ पर मारे पास x की क्यूब है लेकिन यहाँ पर 5 है लेकिन यहाँ पर क्या है 2 मजूद है values दोनो variable की power दोनों सेम है लेकिन मसला किस में आ रहा है आपके पास value में आ रहा है अब आप क्या करें 2 को ऐसे इन पर डिवाइड करें जो 5 के टेबल में भी आता हो तो हम क्या करते हैं इसको दबारा 5 से III करेंगे जब हम दबारा 5 से III करेंगे तो फैटियो क्या है इन क्या करेंगे देखते हैं 5 tos are 10 तो २िजारी सी बात है जो 10 है वो 5 के टेबल में आता है तो हम इस तरह easily solve कर सकते हैं question को अब आपने कहा करने 5 को 7 से भी multiply करने है तो आपके पास value आएगी प्लस 5 सामजा 35x और 5 बांजा 5x माइनस 5 5 बांजा 15 25 और 5 बांजा 5 और 7 आदेगा अब देखे बिटाब आपके पास ये equal आ रही है अब एकस की qiube है ये भी x की qiube है अब हम 5 को इस ऐसे नमबर से multiply करते हैं जो के 10 लेकर आए अब यहाँ पर हमारे पास क्या मजून है 10 तो हम क्या करेंगे यहाँ बाल लास 2 से multiply करते हैं जब हम 2 से 5 को multiply करेंगे तो यहाँ 10x की आएगा और फिर 2 को 3 से multiply करे आपके पास क्या है गा को प्रक को दो को से मल्डिप्लाइ करें तो हमारे पास आता है 34 x और 2 को 6 से multiply करें तो आपके पास आता है 6 2 गा 12 बनता है और 7 आपके पास प्लास आएगा अब हम नीचे वाले sign change करते है यह value cancel 35 में से 6 को minus किया जाए तो बेटा आपके पास क्या आएगा 35 में 6 को minus किया जाए तो आपके पास आएगा 29 x के प्लस माइनस माइनस 34 में से 5 को minus किया जाए तो आपके पास आता है 29 x और minus minus जब प्लस अब 5 2 हमारे पास 7 7 मन 8 और आपके पास यहाँ minus का sign आएगा क्योंकि 75 के साथ आपके पास minus मुझूद है अब देखें 29 29 और 87 अब आप क्या करें इस में से 29 कामल लेने जब हम कामल लेंगे value को 29 x की scale प्लस x माइनस अब 29 को अगर 3 से multiply किया जाए तो आपके पास 87 आता है तो अंदर कामल लेने से क्या बाद जेगा आपके पास सिर्फ 3 बाद जेगा अब आपकी value यह क्या चोटी value है x की cube बरी value है अब आपने same to same अब इस value को क्या करना है अंदर रखना है और इस value के साथ उसको divide कर देना है तो मैं यहाँ पर कर देता हूँ आपके पास फिर कुछ यह आएगी value यहाँ पर 5x की cube प्लस 3x की scale माइनस 17x और प्लस 6 और बाहर आपके पास क्या था x की scale प्लस x माइनस 3 अब देखी बेटा आपके पास क्या है x की cube यह है x और साथ क्या मुजूद है 5 मुजूद है तो आपने इसको 5x से multiply करना है क्योंकि फिर माइन पास value की आएगी equal आएगी 5 को इससे multiply करेंगे 5 पांजा 5 x को x से multiply करेंगे x की cube इसी तरह आपके पास आप 5 को x से multiply करें आपके पास क्या आएगा 5x की square 5 को 3 से multiply करें आपके पास आएगा 15x अब आप नीचे वाले sign change कार दें यह cancel प्लस माइनस माइनस 5 म निकाला जाए तो आपके पास आता है minus x की minus 2x की square plus minus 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 2x और यह आपके पास plus 6 as it is आजएगा अब आप बेटा क्या करेंगी minus 2 को इसमें से कामर ले ले यहाँ देख लें सबसे पहले यहाँ x की 2 है यहाँ पर भी x की 2 है इसका मतलब power बिल्कुल same है तो अब हम क्या करेंग इसको multiply करेंगे तो आपके पास आता हैगा minus 2x की square minus 2 को किस से multiply करेंगे तो plus minus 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 2x 2 को 3 से multiply करेंगे 6 और यह minus और यह minus क्या आजएगा आपके पस plus आएगा minus से बेटा हमने इसलिए multiply किया अगर हम plus से multiply करते तो क्या ना था आपको नीचे sign change होने थे तो फिर plus हो जाने थी value हमेशा या रखेंगे अगर फिर्स में आपके पास minus आता है तो आपने दर्मियान में उसको minus से multiply करना है तो अब आप क्या करें इसको add कर ले sign मतलब change करने plus plus minus अब आप इनको cutting कार दें यह cut गया यह और आपके पास जो ans आएगा xcf के तोर पर वो कौन साएगा बेटा यह बलाएगा x की square यहा मैं लिख लेता हूं xcf का जो ans है x की square plus x minus 3 है जाप आपके बलाएगा XC XC